नवरात्रों में ये सपने देते हैं शुभ फल, जानिए संकेत और उनका असर। नवरात्रि के नौ दिन बहुत ही पवित्र होते हैं। इन दिनों में चारों तरफ माता के जयकारों की गूंज सुनाई देती है। ऐसे में रात के समय अगर आप भी नवरात्रि के पावन दिनों में सपने में कुछ खास चीजें देखते हैं तो जानिए स्वप्न शास्त्र के अनुसार उन सपनों का क्या फल मिलता है। नंबर एक, यदि आप सपने में माँ दुर्गा को लाल वस्त्र धारण किए हुए देखते हैं तो यह सपना अति शुभ माना जाता है। इसका अर्थ है अब आपके जीवन में कुछ बहुत अच्छा तथा शुभ ही शुभ होने वाला है। नंबर दो, नव दुर्गा पूजन के दिनों में यदि सपन में किसी भी देवी देवता के दर्शन करते हैं तो समझ लीजिए कि स्वयं माता लक्ष्मी आपके घर पधारने वाली है तथा आपको अच्छा धन लाभ और कार्य में सफलता मिलने वाली है। नंबर तीन, अगर सपने में आप खुद को नवरात्रि पूजा में शामिल होते हुए देखते हैं तो यह एक शुभ सपन है। यह कार्य क्षेत्र में तरक्की दिलाने वाला तथा कोई रुका हुआ कार्य जल्द ही पूर्ण होने का संकेत समझा जा सकता है। नंबर चार, नवरात्रि के दिनों में अगर सपने में आपको कन्या दिखाई देती है तो ये बहुत शुभ है, क्योंकि इन दिनों में कन्या को दुर्गा जी का रूप मानकर उसका पूजन किया जाता है। इस सौपन का संकेत यह है कि आप पर देवी माँ अपनी कृपा बरसाने वाली हैं। नंबर पाँच, नवरात्रि में सपने में शेर देखते हैं तो इसका मतलब है कि अगर आप कोर्ट कचहरी के मामले में फंसे हुए हैं तो उसमें विजय प्राप्ति का संकेत है तथा कार्य क्षेत्र में अधिकारियों से मदद मिलने तथा नौकरी में आपका प्रभाव बढ़ने का संकेत समझा जा सकता है। नंबर छः, नवरात्रि के दिनों में यदि आप सपन में जलता हुआ दिया देखते हैं तो ये बहुत ही शुभ संकेत है। इसका अर्थ है कि आपको अधिक मात्रा में धन लाभ होने की संभावना है। नंबर सात, नवरात्रि के दिनों में अगर आप सपन में किसी महिला या कन्या को नृत्य करते हुए देखते हैं तो यह भी प्रचुर मात्रा में धन प्राप्ति का संकेत माना जाता है। नंबर आठ, यदि नवरात्रि के दिनों में आप सपने में खुद को पढ़ते हुए या कागज़ पर खुद को कुछ लिखते हुए देखते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही शुभ संकेत है। इसका अर्थ है कि आने वाले दिनों में आप किसी परीक्षा में अव्वल आने वाले हैं। वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद।